जय हिंद दोस्तों। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको बताया था कि पूरे देश में बहुत सारे राशन कार्ड बंद होने वाले हैं, किसका बंद होगा किसका नहीं होगा, लगभग मैंने उस वीडियो में बताया था। लेकिन आज मैं क्लियर कर रहा हूं क्योंकि उस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बहुत सारे ऐसे कमेंट आए हैं जिसमें पूछा गया है कि क्या मेरा भी बंद होगा, इसका क्या कंडीशन है, किस लिए बंद होगा, क्या क्या कारण है बंद होने के, सब कुछ पूछा गया है। हालांकि पूरी चीज़ उस वीडियो में बता चुका हूं, लेकिन फिर भी विस्तार से मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। आप में गलती यही होती है, थोड़ा सा मिस्टेक आप ये करते हैं कि आप पूरी वीडियो को देखते नहीं है। हालांकि उस वीडियो में भी बहुत सारी चीज़ बताई गई है, लेकिन इसमें मैं पूरी विस्तार से बताऊंगा। थोड़ा सा टाइम निकाल के, थोड़ा सा समय निकाल के आप पूरा वीडियो को देखिए, सारा समस्या का समाधान आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा। ये तो सत्य है कि राशन कार्ड बंद होने वाले हैं। आप देखते होंगे, आप अपने गांव में देखिए या फिर शहर में रहते हैं तो अपने शहर में देखिए, जो राशन मिलता है, गेहूं मिलता है, चावल मिलता है, चाहे वो कम कीमत वाला मिलता है या फिर फ्री वाला मिलता है। लोग जाते हैं राशन दुकान में जहां सरकारी राशन मिलता है और राशन वहां से मिल जाता है उसे, चाहे कम कीमत वाला मिले चाहे फ्री वाला मिले, और वहां से निकलते हैं किसी न किसी दुकानदार से बेच लेते हैं या फिर किसी न किसी ज़रूरतमंद से बेच लेते हैं, जबकि सरकार उसे राशन खाने के लिए देती है। गेहूँ हो या चावल उसे खाने के लिए देते हैं, लेकिन लोग लोग उससे वहाँ से आते बेच लेते हैं। इससे ये साबित होता है कि लोगों को राशन की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा भी कई कारण मैं बताऊंगा, लेकिन इससे भी साबित होता है कि लोगों के राशन की ज़रूरत नहीं है। कोई भी घटना हो, कोई भी बात हो, कुछ भी हो, सरकार तक एक न एक दिन पहुंच ही जाता है। तो सरकार को ये पता है कि लोग राशन उठाते हैं और राशन बेच लेते हैं, जो राशन सरकार द्वारा दिया जा रहा है वो सही जगह पे नहीं पहुंच रहा है। इसीलिए सरकार ने निर्णय किया है कि बहुत सारे राशन कार्ड जिन्हें ज़रूरत नहीं है उन्हें निरस्त किया जाएगा, उसका बैकग्राउंड चेक किया जाएगा। उसके अलावा भी बहुत सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। पहले तो मैं आपको बता दूं कि किनका निरस्त होगा, मैं लिस्ट बता देता हूं। इतने लोगों का निरस्त होना तो हंड्रेड परसेंट तय है। देख लीजिए, आपको बता देता हूं कि पहला पहला है टैक्स पेयर। टैक्स पेयर आप समझते होंगे, जो इनकम टैक्स भरते हैं, जो सरकार को टैक्स देते हैं, उन्हें राशन लेने का कोई हक नहीं है, क्योंकि वो तो खुद टैक्स दे रहे हैं सरकार को, वो तो देने वाला है, वो ले कैसे सकता है, क्योंकि उसी टैक्स के पैसे से तो गरीबों को राशन बांटा जाता है, तो वो फिर राशन नहीं उठा सकता है, उसको राशन लेने का कोई हक नहीं है। अगर डिपार्टमेंट को पता चल जाता है, खाद्य आपूर्ति डिपार्टमेंट को पता चल जाता है, कोई कंप्लेन मिलता है, तो फिर उस व्यक्ति को जब से राशन उठा रहा है, जब से वो राशन उठा रहा है, जब से राशन ले रहा है, तब से सत्ताईस रुपये प्रति किलो के हिसाब से उसे जोड़कर पैसा रिटर्न करना होगा, उसे जुर्माना भरना होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, पाँच किलोवाट का जनरेटर जिनके पास है, पाँच किलोवाट का जनरेटर जिनके पास है, वो राशन लेने का हकदार नहीं है। ये सरकारी लिस्ट बता रहा हूँ। इसके अलावा जिसके घर में एसी लगा हुआ है, जिसके घर में एसी लगा हुआ है या फिर पर्सनल ऑफिस है कहीं पे, वहाँ उन्होंने एसी लगा रखा है, या फिर उनके पास कहीं कमर्शियल संस्थान है, कोई दुकान है, वहाँ पे उन्होंने एसी लगा रखा है, फिर भी वो राशन लेने का हकदार नहीं है। देखते जाइएगा आप लिस्ट, पूरी लिस्ट देखिएगा, आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, चार पहिया वाहन जिसके पास फोर व्हीलर है, जिसके पास चार चक्का किसी भी प्रकार का गाड़ी है या फिर ट्रैक्टर है, वो भी सरकारी राशन नहीं ले सकता है। इसके अलावा बता दूं, सालाना दो लाख रुपया से ऊपर इनकम करता है, पूरे परिवार की बात बोल रहा हूँ, ये नहीं बोल रहा हूँ कि पर्सनल कोई कमाता हो, आपके पूरे फैमिली का इनकम, चाहे चार आदमी का फैमिली है, पांच व्यक्ति का फैमिली है, छः व्यक्ति का फैमिली है, और पूरे फैमिली मिला के अभी सालाना दो लाख रुपया कमाते हैं और ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, मतलब गाँव में रहते हैं, और आपके घर का इनकम दो लाख रुपया है, तो फिर आप राशन लेने का हकदार नहीं है। इसके अलावा आप शहर में रहते हैं, शहरी क्षेत्र में रहते हैं, तो यही कंडीशन तीन लाख का है, मतलब तीन लाख से ऊपर का इनकम नहीं है आपके घर में, तीन लाख तक कमाते हैं तो राशन ले सकते हैं, लेकिन तीन लाख से ऊपर कमाते हैं पूरा परिवार मिलके, तो फिर आप राशन लेने के पात्र नहीं या राशन नहीं उठा सकते हैं सरकारी। इसके अलावा मैं और आपको बता दूं कि ये तो मैंने बता ही दिया कि जमीन अस्सी स्क्वायर मीटर, मतलब अस्सी स्क्वायर मीटर आपके पास कहीं भी व्यावसायिक जमीन है, कमर्शियल जमीन, जहाँ पे दुकान बन सकता है, मार्केट बन सकता है, या फिर आवासीय जगह है जहाँ पे मकान बना हुआ है, आपने किराए पे लगा रखा है, या फिर किसी प्रकार का इनकम का स्रोत उससे हो रहा है, या फिर सौ गज में, सौ गज में या फिर सौ गज से ऊपर में आपके पास कोई मकान है, आवासीय प्लॉट है, तो आप राशन लेने के पात्र नहीं है, आप राशन नहीं उठा सकते हैं सरकारी राशन, आपका राशन कार्ड निरस्त किया जाएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी जिसके घर में है, अब सरकारी नौकरी का मतलब ये नहीं हुआ कि A grade, B grade, C grade का नौकरी, किसी भी ग्रेड का नौकरी है, चाहे आपके घर में चपरासी क्यों ना हो, टीचर क्यों ना हो, कोई सफाई वाला क्यों ना हो, चाहे किसी भी पोस्ट पे कोई भी काम कर रहा है, चाहे वो केंद्र सरकार की नौकरी है या फिर राज्य सरकार की नौकरी है, किसी भी सरकार की नौकरी है, आप काम कर रहे हैं तो आप राशन लेने के पात्र नहीं है, राशन सरकारी राशन नहीं उठा सकते हैं। अगर ये बात डिपार्टमेंट को कंप्लेन हो जाता है, पता चल जाता है, तो फिर आप जब से राशन ले रहे हैं तब से लेके अभी तक सत्ताईस रुपये प्रति किलो के हिसाब से आपसे वसूल किया जाएगा। अब बता रहा हूँ कौन कौन सा कार्ड निरस्त होगा, जो आपको बताया भी नहीं जाएगा, निरस्त कर दिया जाएगा। मैं आपको बता दूं कि कोरोना जो काल आया था दो हज़ार बीस में, दो हज़ार बीस से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक लगातार कोरोना का कहर जारी था, बहुत लाखों की संख्या में लोग मरे, पूरा देश बंद था, दो बार लॉकडाउन लगा अपने देश में दो हज़ार बीस में, दो हज़ार इक्कीस में देश का हालात बहुत खराब था। उस पीरियड में राज्य सरकार और केंद्र सरकार ने घोषणा किया था कि जिनके पास राशन कार्ड नहीं है और जो लोग पीड़ित है या फिर जो लोग जरूरतमंद है, जो लोग मजबूर है, जिनका इनकम का साधन नहीं है, अभी जो घर पर बैठे हुए हैं, खाने के लिए नहीं है, तो वो लोग राशन कार्ड बनवा सकते हैं और राशन उठा सकते हैं, भले ही संपन्न क्यों ना हो, क्योंकि उस पीरियड में अच्छे अच्छे लोगों का स्थिति खराब हो गया था। तो बहुत सारे राशन कार्ड जारी किए गए थे और उस पीरियड में लोगों को महीने में दो दो बार राशन दिया जाता था, यहाँ तक कि चना भी दिया जाता था, तेल भी दिया जाता था, बहुत सारी चीज़ें दी जाती थी। उत्तर प्रदेश में तो पूरा किट ही दिया जाता था। तो इसमें क्या है कि संपन्न लोग, अच्छे लोग भी बनवा लिए थे, सरकार इसमें बहुत छूट दे रखी थी।
तो उनका खास तौर पर, उनको खास तौर पर अपील किया गया है कि आप लोग अपने राशन कार्ड का सरेंडर कर दें, क्योंकि आपको उस समय ज़्यादा ज़रूरत थी, आपके पास प्रॉपर्टी था, सब कुछ था, गाड़ी था, लेकिन खाने के साधन नहीं था। उस समय स्थिति थोड़ा गड़बड़ हो गया था, मार्केट बंद था, बहुत सारे चीज़ उपलब्ध नहीं हो पा रही थी, इसलिए राशन कार्ड बना दिया गया। आप इस राशन कार्ड को सरेंडर कर दें। इसके लिए सरकार की तरफ से आह्वान किया गया है कि आप खुद से जाकर सरेंडर कर सकते हैं, अपने तहसील में खाद्य आपूर्ति विभाग में जाकर सीधा सरेंडर कर दें और वहां से रिसीविंग का पर्ची ले लें, ताकि आपको पता रहे, आपके पास प्रूफ रहे कि आपने राशन कार्ड सरेंडर कर दिया है। अब सवाल उठता है कि किनका नहीं निरस्त होगा, मतलब किनका राशन कार्ड निरस्त नहीं होगा, ये सुन लीजिए, ये सबसे बड़ी पॉइंट की बात है। तो बहुत लोग डर गए हैं कि मेरा भी निरस्त हो जाएगा, मेरा भी निरस्त हो जाएगा, सबका होगा, मेरे पास भी गाड़ी है, मेरे पास भी ये है, फलाना है, बहुत सारी चीज़, बहुत सारे लोग चिंता में डूबे हुए हैं, बहुत सारा हाहाकार मचा हुआ है लोगों में। तो मैं आपको बता दूं कि आपको घबराने की जरूरत नहीं है। कब घबराने की जरूरत नहीं है, सुन लीजिए। 2011 में जो जनगणना हुआ था, अगर 2011 के जनगणना के बाद 2012, 13, 14 में आपका राशन कार्ड बना था, पुराना राशन कार्ड है, उन्हें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, उनको किसी प्रकार के जांच का सामना नहीं करना पड़ेगा, उनका कार्ड नहीं निरस्त किया जाएगा। उनके कार्ड का कोई भी वेरिफिकेशन तभी होगा जब दोबारा कभी जनगणना होगा और उस पीरियड में उनसे पूछा जाएगा। अगर इतने दिन में वह संपन्न हो गए हुए हैं तो नया राशन कार्ड नहीं बनवा सकते हैं, लेकिन अगर संपन्न नहीं हुए हैं तो दोबारा बनवा सकते हैं। तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि दो हज़ार ग्यारह के जनगणना में अगर आपने जो डिटेल्स दिया था और उस आधार पे आपका राशन कार्ड बना था ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह तक, तो फिर आपका राशन कार्ड किसी प्रकार से निरस्त नहीं होगा, ना आप जांच के दायरे में आते हैं। इसीलिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ये गाइडलाइन मैं क्लियर कर देता हूँ, कोई इस तरह का बताया नहीं है, अभी सिर्फ बताता है कि राशन कार्ड निरस्त होगा, राशन कार्ड निरस्त होगा। हालांकि लगभग अट्ठारह सौ लोगों का, सत्रह सौ कुछ लोगों समथिंग मैं बता रहा हूँ, अट्ठारह सौ लोगों का उत्तर प्रदेश में सिर्फ राशन कार्ड निरस्त कर दिया गया है, रिजेक्ट कर दिया गया है, उन्हें बिना बताए, क्योंकि वो लोग संपन्न थे, उन्हें जरूरत नहीं था, वो जरूरतमंद नहीं थे, और ऑन रिकॉर्ड सारा चीज उसमें दिया हुआ था कि उनके पास क्या क्या था, क्या क्या सुविधा है, फिर भी वो राशन उठा रहे थे, उनके पास राशन कार्ड बना हुआ था। लेकिन आपका पुराना है, जनगणना वाला है, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर भी आपने दो हज़ार बीस इक्कीस में ही बनवाया है, बीस इक्कीस में ही बनवाया है और इतना चीज़ आपके पास नहीं है जो मैंने आपको बताया। एक बार और रिपीट कर देता हूँ, आप टैक्स नहीं देते हैं, टैक्स पेयर नहीं है, आपके पास पाँच किलो वाट का जनरेटर नहीं है, एसी नहीं है आपके पास, फोर व्हीलर आपके पास नहीं है, ट्रैक्टर नहीं है आपके पास, साल में आप दो लाख रुपया का इनकम नहीं करते हैं, या फिर शहर में रहते हैं तो साल का तीन लाख रुपया का इनकम नहीं करते हैं, जमीन आपके पास अस्सी स्क्वायर मीटर मतलब लगभग सौ गज के आसपास आपके पास नहीं है कोई कमर्शियल जमीन या आवासीय जमीन, या फिर आपके घर में सरकारी नौकरी नहीं है, तो आपको कुछ भी घबराने की जरूरत नहीं है, आराम से राशन उठा सकते हैं। अगर गलती से निरस्त हो भी जाता है, यह भी पॉइंट है कि गलती से अगर आपका निरस्त कर भी दिया जाता है, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ भी है और होने भी जा रहा है कि पता नहीं है निरस्त उनका हो गया है, लेकिन ऑन रिकॉर्ड उनका बहुत कुछ लिखा हुआ है लेकिन उनके पास है नहीं, वो ज़रूरतमंद है, उनका निरस्त हो गया, तो उनके लिए प्रावधान किया गया है कि आप एक आवेदन के साथ में, एक आवेदन के साथ में आपको खाद्य आपूर्ति विभाग, मतलब अपने तहसील में जाकर खाद्य आपूर्ति विभाग है वहाँ पे आवेदन देना है, आपको एप्लीकेशन देना है। होगा क्या कि आपका राशन कार्ड एक महीने के अंदर चालू कर दिया जाएगा। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है, आप जरूरतमंद है तो आपको राशन मिलता रहेगा।
मैं बार बार आपको बता रहा हूं कि 2011 के जनगणना में जिसमें लगभग 80 परसेंट लोगों का राशन कार्ड बना हुआ है, जो बीपीएल धारी है या फिर एपीएल धारी है, जिनको लाल कार्ड है, हरा कार्ड है, व्हाइट कार्ड है, उन्हें घबराने की जरूरत नहीं है, उन्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। दोस्तों मुझे लगता है कि आपका जो प्रश्न था, जो कमेंट बॉक्स में आपने अपनी समस्या बताया था, मैं सारा को क्लियर कर दिया हूं। लेकिन फिर भी फिर भी मैं कहना चाहूंगा कि कुछ छूट गया हो, कुछ पूछना हो, कुछ जानना हो तो मैं फिर से वीडियो बना दूंगा। आप अपने सवाल को रखते रहें, अपनी बात बताते रहें, जो भी आपके मन में सवाल होगा, अगर क्लियर हो गया हुआ है तो आप ये भी लिखें कि आपका सारा समस्या का हल हो गया है, आपका क्लियर हो गया है सब कुछ। लेकिन कुछ भी मन में छोटा सा भी रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दें, मैं फिर से वीडियो बनाऊंगा। आप एक ही टॉपिक पर जितना बार चाहेंगे उतना बार वीडियो बना के आपको क्लियर करूंगा। लेकिन अगर नए टॉपिक पर वीडियो चाहते हो वो भी लिखे, वो भी बनाऊंगा। तो दोस्तों मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आप आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल घंटी है उसको भी दबा लीजिए। लेकिन आप पहले से वीडियो देख रहे हैं, पहले से वीडियो मिल रहा है, पहले से सब्सक्राइबर है आप मेरे, तो इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो आप ही के मुद्दे पर होगा। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद मेरे दोस्तों।